हाँ भाई, नमस्कार भाई बच्चों, सभी को राम राम भाई। <clears throat> और आज की इस क्लास में, इस सेशन में हम आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के एमसीक्यू क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन रहने वाले हैं जो टॉपिक का नाम है सीडीपी, टीचिंग पेडागोजी, या आप कह सकते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। कल KVS का एग्ज़ाम है, ठीक है, 23 को PGT computer science का, आप सभी को पता ही है। KVS PGT जो एग्ज़ाम है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से CDP के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम इस वीडियो में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें, देखो ये क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, why should you like to ask question from students in an intermittent manner. कि आप स्टूडेंट से क्वेश्चन पूछते हो क्लास में, भाई कोई टीचर है, टीचर गया क्लास में, बच्चे से क्वेश्चन पूछता है बार बार। जैसे आप मान लिया मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं आपसे कहता हूँ भाई इस क्वेश्चन का कमेंट करके बताइए आंसर क्या होना चाहिए, ए होना चाहिए, बी होना चाहिए, सी होना चाहिए, डी होना चाहिए, इसका आंसर क्या है। एक तरीका ये भी हो सकता है कि मैं क्वेश्चन पढ़ूँ और आपको आंसर बता दूँ, इसका आंसर ये होगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये, दूसरा तरीका ये है, मैंने आपको क्वेश्चन जो है पढ़ के बताया कि ये क्वेश्चन है या डिस्प्ले कर दिया यहाँ पे और आपसे पूछा आप बताओ इसमें क्या है, ठीक है, आपको एक्सप्लेन कर दिया इनके टॉपिक, फिर बताओ। और या आपसे बार बार, तो ये क्यों पूछा जाता है कि आप मान लिया क्लास में आपने कोई टॉपिक पढ़ाया, फिर उस टॉपिक से रिलेटेड आप स्टूडेंट से कुछ क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो इससे क्या फ़ायदा है कि आप या तो एक फ़्लो में पढ़ाते चले जाएं, ठीक है, बच्चों से को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा वो नहीं, बेसिकली यही तो समझना है। हम क्वेश्चन क्लास में बार बार क्यों पूछते हैं बच्चे से, ठीक है, फ़्लो में ना पढ़ा के हमने कुछ टॉपिक पढ़ाया, कुछ पॉइंट बताया, फिर उससे रिलेटेड पूछते हैं उससे कुछ, तो जिससे हमें ये पता चले कि भाई उसको समझ आया या नहीं आया। अगर आप उससे नहीं पूछेंगे, वन वे कम्युनिकेशन करोगे तो कैसे पता चलेगा समझ में आया या नहीं आया। भाई लाइव क्लास में और जो यूट्यूब पे क्लास चल रही है नॉर्मल, उसमें यही तो फ़र्क है रिकॉर्डिंग क्लास में कि वहाँ वहाँ पे वन वे और टू वे में फ़र्क होता है कि आपको एट ए टाइम पता चल जाता है बच्चे को समझ आया है या नहीं आया है, और आप उसके अकॉर्डिंग फिर उसको अगर कुछ प्रॉब्लम है तो सोल्यूशन देते हो उसी का, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको देखो इंटरमिनेटेड का मतलब है रुक रुक के, यानी बीच बीच में, ठीक है, बीच बीच में आप उससे क्वेश्चन पूछते रहते हैं। जैसे आप पढ़ा रहे हैं तो बीच बीच में क्वेश्चन भी पूछते रहेंगे। तो in order to know whether they are listening carefully और नॉट, ये जानने के लिए कि वे ध्यान से आपकी बातें सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं, क्लास आपका लेक्चर ध्यान से सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं। In order to know who among the student has a high level of intelligent, या ये पता करने के लिए आप क्वेश्चन पूछते हो कि कौन सा बच्चा होशियार है, कौन सा बच्चा बुद्धू है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन दिया गया है in order to know whether the topic being discuss is being understood by the student और नॉट. या ये तरीका है इसलिए आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं जिससे आपको ये पता चले कि जो आपने पढ़ाया वो बच्चों को समझ आया है या नहीं आया। In order to help student, student की हेल्प करने के लिए आप क्वेश्चन पूछ रहे। अब कोई कहेगा भाई ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, हम तो सभी हेल्प भी कर रहे हैं बच्चों की, ये भी पता चलता है कोई बुद्धू है या होशियार है, वो ये भी पता चलता है सुन रहा है नहीं सुन रहा। लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएटली क्या है, मेन मकसद क्या है क्वेश्चन पूछने का? क्वेश्चन पूछने का मेन मकसद ये है जो आपने पढ़ाया सामने वाले को समझ में भी आया है या नहीं, या आप ऐसे ही चला के ऐसे ही बोल के चले गए, क्या फ़ायदा हुआ आपका? जब तक सामने वाले को आपका पढ़ाया हुआ समझ में नहीं आया तो आपके पास कितनी भी नॉलेज है उस नॉलेज का क्या फ़ायदा, ठीक है। आपने कितना भी अच्छा पढ़ाया, जब सामने वाले को समझ में नहीं आया तो आपका पढ़ाना वो बेकार है, गोबर गणेश कर दिया आपने उसका, ठीक है भाई। जब मेन मकसद ये है आप कैसी भी भाषा कैसी भी किसी भी तरीके से सामने वाले को जो आप कह रहे हैं वो समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो आपकी बातें सामने वाले को समझ में आनी चाहिए, मेन मकसद ये होना चाहिए टीचिंग का, ठीक है। तो इसी यही मेन मकसद है। हम बार बार कम्युनिकेशन करते रहते हैं, कम्युनिकेशन जितना होगा कम्युनिकेशन उतनी अच्छी तरीके से उनको समझ में आएगा। टू वे कम्युनिकेशन में पढ़ाई होनी चाहिए, ठीक है, जिससे <clears throat> पता चलता रहे आपको भी कि बच्चे को कितना समझ आ रहा। तो हम इसका आंसर यहाँ पे सी रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सेकंड वाले पे, which children you would like to teach. आप कैसे बच्चे को पढ़ाना करोगे? आप क्लास में गए, भैया आप क्लास में पढ़ाते हो या आप स्कूल में पढ़ाते हो, स्कूल में नए बच्चे आए, एडमिशन हुआ, कुछ बच्चे उसमें होशियार हैं, हाई लेवल ऑफ इंटेलिजेंस है, कुछ बच्चे बुद्धू हैं, कुछ हार्ड वर्किंग है, कुछ डिसिप्लिन पसंद करते हैं। अब आपको कैसे को पढ़ाना भाई, क्लास में गए हैं तो आपको तो सबको जो भी है सबको पढ़ाना है, ऐसा तो है नहीं कि एक को पढ़ाओगे एक को नहीं। यहाँ पे दिया है those who having high level of intelligence, जो बच्चे इंटेलिजेंट हैं उनको ही पढ़ाओगे, या जो मेहनत करते हैं लेकिन बेचारे इतने इंटेलिजेंट नहीं है, या बिल्कुल डिसिप्लिन में आपकी बातें मानते हैं आप उनको ही पढ़ाओगे, ऐसा भी नहीं है। ऑल टाइप्स ऑफ स्टूडेंट जैसा है भाई सबको पढ़ाएंगे, चाहे कोई बुद्धू हो, हार्ड वर्किंग हो, ठीक है, इंटेलिजेंट हो, डल हो, कैसा भी हो, भाई आपको तो सबको पढ़ाना है, ठीक है। तो टीचर का काम है जैसे भी बच्चे हैं आपके पास आपको सबको पढ़ाना, सबको एक तरीके से पढ़ाना है। किसी को अगर लो लेवल तो उनको और अच्छे तरीके से पढ़ाना है, समझाना है। आपका मेन मोटिव ये है हर बच्चे को समझ आना चाहिए जो भी आप पढ़ा रहे हैं। लास्ट सीट पे बैठा कोई भी बच्चा बचना नहीं चाहिए, ठीक है। मेन मकसद ये होना चाहिए, ये नहीं कि हमारी क्लास में पचास बच्चे एक के बढ़िया नंबर आ गए तो हो गया, भैया सबके सबको करो, ठीक है, कोई भी पीछे नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो समझ में मेनली सबके आना चाहिए तभी है, ठीक है। अगर आ, एक भी बच्चे के समझ नहीं आया आपका पढ़ाया हुआ, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कमी रह गई। अब वो बच्चे में कमी है या तुम में कमी है, बच्चे में कमी है तो तुम बच्चे की कमी को सुधारो ना, तभी तो आपकी टीचिंग पूरी होगी। बच्चे को समझ नहीं आ रहा, उसको इंटेलिजेंस थोड़ी लो है, तो आप उसको उसको उसके अकॉर्डिंग फिर पढ़ाओ। जब तक आप एक भी बच्चा, जैसे पोलियो में है ना, एक भी छुटना नहीं चाहिए, तो एक भी बच्चा ऐसा नहीं रहना चाहिए जिसको समझ नहीं आया। किसी भी तरह का बच्चा हो, सबको समझ में आना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये ऑल टाइप ऑफ चिल्ड्रन को हमें पढ़ाना है। If a student come to you to ask something related to studies, अब एक बच्चा है क्लास में, आपकी क्लास में है, ठीक है। अब मान लिया आपका खाली पीरियड है, स्पेयर टाइम है, अब वो बच्चा आ गया आपसे कुछ डाउट्स वगैरह, कुछ क्वेश्चन पूछने के लिए, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे? देखो मेरा कहना तो ये है कि भाई एक टी-, अच्छे टीचर को पढ़ाने से ज़्यादा, ठीक है, किस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए? ध्यान ये देना कि बच्चे के अंदर क्यूरियोसिटी आए, ठीक है, वो खुद से पढ़ना सीख जाए, ठीक है। कहीं भी आप खाली भी उसको दिख गए ना, वहीं पीछे पड़ जाए आपके, भाई सर बता दो बता दो, आपको खाली ना रहने दे, ठीक है। तो यही है कि भाई जब आपका खाली पीरियड है, जब अगर उसको उसके मन के अंदर उसमें ये जिज्ञासा पैदा हो जाएगी कि भाई मुझे पढ़ना है, खुद उसके अंदर है, तो वो पढ़ लेगा, कैसे भी पढ़ लेगा। आप चाहे कितना भी पढ़ाओ उसका दिमाग ही नहीं, उसे पढ़ना ही नहीं है, ठीक है। तो वो उसकी मेंटलिटी ऐसी बनी है कि मुझे नहीं पढ़ना है, तो फिर आप कितना पढ़ाते रहो वो नहीं पढ़ेगा। तो सबसे पहला काम ये है कि उसके अंदर पढ़ाई के प्रति जागरूकता पैदा करो, फिर आपको पढ़ाने की ज़रूरत नहीं होगी, वो खुद पढ़ लेगा, ठीक है। आपसे ज़बरदस्ती पढ़ लेगा, आपको पकड़ पकड़ के पढ़ाने की ज़रूरत नहीं होगी, वो आपको ढूंढ ढूंढ के आपसे पढ़ेगा, ठीक है। तो ये <clears throat> होना चाहिए कि पढ़ाने से ज़्यादा क्यों पढ़ना है उसको पता चल जाए बच्चे को ये, ठीक है। उसके अंदर पढ़ने की लालसा जिज्ञासा पैदा करो। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन में ये कहा है, if a student comes to you to ask something related to studies during the spare time, during you spare time. तो आप खाली टाइम पे बैठे हुए, स्टाफ रूम में बैठे हुए, बच्चा आया आपसे क्वेश्चन पूछने के लिए, तो आपने क्या कह दिया उसको, reprimand him and tell him to go away, यानी उसको धमका दिया और धमका कह दिया चल बाद में आना, बाद में पूछना, यहाँ से जा अभी, ठीक है। कि दूसरा है लिसन हिज प्रॉब्लम, उसकी प्रॉब्लम उसने क्वेश्चन पूछा, आपने उसकी प्रॉब्लम सुनी और कह दिया इसकी सॉल्यूशन बाद में, डिफर कर दिया, इग्नोर कर दिया कि बाद में बताएंगे। क्वेश्चन तो सुन लिया क्या कहा उसने, ठीक है, लेकिन आंसर नहीं दिया, कहा बाद में बताएंगे, इसका आंसर क्लास में बताएंगे, ठीक है। तीसरे में ये कह रहा है tell him that he had better ask about that topic in the class next day, या उससे ये कह दिया कि भाई कल को क्लास में पूछना, यहाँ मत पूछ, क्लास में पूछना वहाँ पर, ठीक है। तो देखो तीनों ऑप्शन में थोड़ा डिफरेंस है। इसमें कहा उसको धमकाया भी है और तब कहा कि जा भाग, ठीक है, और इसमें कहा प्रॉब्लम सुन ली लेकिन इग्नोर कर दिया, अभी सॉल्यूशन नहीं दिया है। इसमें कहा उसको आराम से समझा दिया, बेटा कल को आना क्लास में समझा देंगे तुझको, ठीक है। तीसरा ये है next, solve the problem there and then, कि उसकी प्रॉब्लम वहीं पे सुनी, सोल्व कर दी, उसको सॉल्यूशन भी दे दिया। लेकिन अभी यहाँ पे ये ध्यान रखो कि ड्यूरिंग your spare time भी है, तुम्हारा खाली टाइम है, उस टाइम पे आप बता रहे हैं, या ऐसा नहीं होना चाहिए आप दूसरी क्लास में या आप बिजी हो तब भी बच्चा आ जाए, तभी आप बताने लगे उसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, भाई आप दूसरा काम कर रहे हो तो फिर तो उसको यही कहेंगे ना बेटा बाद में कर लेना, ठीक है, बाद में बता देंगे दूसरी क्लास में। यहाँ पे ये भी है कि भाई आप खाली नहीं है, दूसरी क्लास को पढ़ा रहे हैं, दूसरा काम कर रहे हैं, तो तभी बताने लगे, ठीक है। तो बे, बेसिकली ये है कि स्पेयर टाइम है आपके पास, खाली टाइम है, आप बैठे हैं, तो बच्चे अगर कोई डाउट है तो आप उसको बताओ, जब भी उसका सॉल्यूशन कर दो वहाँ पे, तो solve his problem there and then. तो आंसर इसका हो जाएगा यहाँ पर डी। क्वेश्चन नंबर फोर है, homework should be given to student, ठीक है। होमवर्क देते हैं हम बच्चे को, तो किस टाइप का होमवर्क हमें उसको देना चाहिए, should be given to student. बच्चों को आपने क्लास में पढ़ा दिया, क्लास में पढ़ाने के बाद उसको होमवर्क दिया, अब वो होमवर्क किस तरह का होना चाहिए, कैसा होमवर्क आपको देना है उसके बारे में, अकॉर्डिंग टू their interest, जिसमें उसको मजा आता वो वाला होमवर्क देना क्या आपको, या keeping their age in view, उनकी उम्र के हिसाब से उनको होमवर्क देना है क्या आपको, या keeping their intelligence level in view, उसके इंटेलिजेंस को ध्यान में रखते हुए होमवर्क देना है, या जो उसके एग्ज़ाम में आने वाले फाइनल एग्ज़ाम में आएंगे उसकी नीड के अकॉर्डिंग आपको होमवर्क देना है। तो सबसे पहले जो आपने पढ़ाया, आपने फिर उनसे कम्युनिकेशन किया, आपको देखा कि इसको कितना समझ में आया, फिर उनके इंटेलिजेंस लेवल के अकॉर्डिंग ही आपको होमवर्क देना है। ऐसा नहीं कि आपने बहुत आसान सा दे दिया या बहुत हार्ड they दिया, उन पर सोल्व ही नहीं हो रहे, तो ऐसा भी नहीं देना आपको। उनके इंटेलिजेंस लेवल को ध्यान में रखते हुए धीरे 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 पटरी पर लेके जाना है, ठीक है। तो जिस <clears throat> level पे हैं उस लेवल को ध्यान में रखते हुए और जिस लेवल पे आपको भेजना है उनको, तो धीरे धीरे, एकदम से नहीं उठा के पटक दो वहाँ, तो ऐसा नहीं जाएगा, धीरे धीरे उसको लेके जाना है हमें, ठीक है, होले होले से होगा काम। तो यहाँ पर आंसर जो है क्या होगा, सी वाला हो जाएगा, keeping their intelligence level in view, ठीक है। ये ध्यान में रखते हुए, उनके इंटेलिजेंस लेवल को ध्यान में रखते हुए आपको उनका सॉल्यूशन करना है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, what should be the type of question being asked by the teacher from student in the classroom. ठीक है, कि what should be, किस टाइप के क्वेश्चन, ठीक है, टीचर जो है student being asked by the teacher from student in the classroom, यानी जो टीचर है क्लास में स्टूडेंट से किस टाइप के क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, कैसे क्वेश्चन पूछने चाहिए। आप क्लास में लेक्चर दे रहे हैं, लेक्चर के बाद आप कम्युनिकेट कर रहे हैं बच्चों से, तो किस तरह के क्वेश्चन पूछने चाहिए बच्चों से। उससे ये पूछना चाहिए तेरे घर में आज क्या बना है, हलवा पूरी बने हैं, ठीक है, ये क्या बना हुआ है, लाया खाने में क्या लाया, आ जा इधर भी दे दे। तो यह कि इस तरह के क्वेश्चन पूछने हैं। अब यहाँ पे देखो ऑप्शन दिया हुआ है those which be which may be easily answer by the every student. ऐसे क्वेश्चन पूछने चाहिए कि जो हर बच्चा आंसर दे दे जिसका, ठीक है। तो जब सभी आंसर दे देंगे उसका तो आपने आपको क्या पता चलेगा भाई किसको समझ में आया है नहीं, वो तो सबको ही समझ में आया है, सबको पता ही है उसका आंसर। ठीक है, तुम्हारे घर में क्या बनाया, तुम्हारी मम्मी का क्या नाम, तुम्हारे पापा का क्या नाम, सभी आंसर दे देंगे। या क्लास में क्या पढ़ाया हुआ है आप उससे रिलेटेड है बेसिकली, ये मजाक की बात हो गई। तो which may be easily answer by every student या which may not be easily answer by every student या those which help the teacher जज whether children are thoroughly understanding the lesson और not, which may indicate whether children are impress by his teaching. या ये पूछे भाई मुझसे इम्प्रेस हुए हैं क्या बच्चे हैं, इम्प्रेस, अपना इम्प्रेशन जमाने के लिए क्वेश्चन पूछा। अरे इम्प्रेशन में इम्प्रेशन छोड़ो, ये समझो जो आपने पढ़ाया है वो बच्चे की समझ में आया है या नहीं, ठीक है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछो यहाँ पे। तो वो उस टाइप के क्वेश्चन पूछने चाहिए जो आपने पढ़ाया है उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस बच्चे से करें, क्लास में डिस्कस करें, जिससे उसके बारे में हमें पता चले कि बच्चों को कितना समझ आया है कितना नहीं आया है। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ गए, if on a certain day children are not in mood to study then. अगर किसी पर्टिकुलर डे बच्चे पढ़ने के मूड में नहीं है, बच्चे कह रहे हैं सर आज पढ़ने का मूड नहीं कर रहा, थक गए बहुत, सुबह से दूसरे टीचर ने इतना काम दे दिया है, ठीक है, और इतना थका दिया है, इतना पढ़ाया, ये कर दिया, आज हमारा पढ़ने का मूड नहीं है, अगर हम पढ़ेंगे समझ में नहीं आएगा, थके हुए हैं बहुत, तो क्या करना चाहिए आपको? उनको फ्री छोड़ दो, जाओ ग्राउंड में खेलो, फ्री छोड़ दो, क्लास में से आप बाहर बाहर आ जाओ, बच्चे हल्ला काटते रहो, है, ऐसा तो नहीं करना चाहिए। तो शुड बी फ्री, नहीं भाई फ्री नहीं छोड़ सकते। Should be order to remain seated in the class, उनको क्या दो भाई चुपचाप बैठे रहो क्लास में, चुपचाप बैठ रहे हुए बैठेंगे ना, बातें करेंगे, चुपचाप ऐसे ही करोगे तो ठीक है, विदाउट टॉकिंग की चुपचाप बैठ जाओ, कहीं भी नहीं बैठ सकते भैया, ठीक है। तो आपको उनको किसी एक दूसरी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी में लगा दो, ठीक है, जिनसे उनको रिलैक्स मिले, ठीक है, कोई एक्टिविटी करा दो, अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड ही कोई इंटरेस्टिंग एक्टिविटी कंडक्ट करा दो क्लास में, उस एक्टिविटी में बच्चे जो है कुछ सीखेंगे भी, और वो बोर भी नहीं होंगे, ठीक है, उनका मन भी लगेगा, मूड भी सही हो जाएगा। तो they should be told to conduct an interesting activity on that day, ठीक है। नेक्स्ट इसमें दिया हुआ है the teacher should sit along with the them, teacher भी उनके साथ बैठ के कह दिया गप्पे लगा लो, चलो हैं कुछ हंसी मजाक कर लो, अरे गप्पे लगा लो, चुटकुले सुना दो, गाने सुना दो, डांस कर लो, हैं। तो भाई आप डांस वाले टीचर हो तो डांस करवा लो, ठीक है, गाने म्यूजिक वाले टीचर हो तो करवा सकते हो, लेकिन बाकी जो है आपको अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग एक्टिविटी जिससे बच्चों को नॉलेज भी मिलती रहे, आपकी क्लास भी हो जाए, आपका टॉपिक भी हो जाए, बच्चों को समझ भी आ जाए। तो इस वे में आपको पढ़ाना चाहिए। उसमें क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा है कि the danger emanating from the act of giving a harsh punishment to a student is that, कि आपने किसी बच्चे को काफ़ी ज़्यादा डांट दिया, काफ़ी कठोर दंड दे दिया, पनिशमेंट दे दी, तो उससे क्या फ़र्क पड़ सकता है, क्या हो सकता है उसका रिजल्ट, उसका परिणाम क्या हो सकता है, क्या घातक परिणाम हो सकते हैं उसके, ठीक है। अगर आपने किसी बच्चे को जो है हार्ड पनिशमेंट दे दिया है, काफ़ी ज़्यादा डांट दिया, पिटाई कर दी, तो उसके क्या नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकते हैं। तो the student in question में beat the teacher black and blue, कि उसके उसमें अगर आपने बच्चे को पनिशमेंट दिया, ठीक है, कुछ ज़्यादा, तो बच्चा भी तुम्हें आ जाए मास्टर तो क्लास स्कूल के अंदर टीचर है, बाहर आ जा, बाहर देखता हूँ तुझे, ठीक है, दीन दुनिया स्कूल के बाहर भी वहाँ पे देखता हूँ, ऐसा करेगा बच्चा तुम्हें पीट सकता है टीचर को, तो टीचर भैया पनिशमेंट ही ना दे। तो <clears throat> दूसरा ये है student in question may leave school and join another school, या स्टूडेंट ऐसा भी कर सकता है जब आप उसको ज़्यादा पनिशमेंट दे देंगे कि आपका स्कूल छोड़ दे, कोई दूसरा स्कूल ज्वाइन कर ले। The parent of that can fight, उस बच्चे के घर वाले आ जाएंगे स्कूल में और आपसे लड़ने लगेंगे, ठीक है, इशू बना देंगे आपके साथ, लड़ाई होने को, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। लेकिन देखो आपको मेनली क्यों नहीं करना चाहिए, सरकार ये नहीं कह रही है, गवर्नमेंट कहती है या एजुकेशन पॉलिसी में बना था कि बच्चों को ज़्यादा पनिशमेंट नहीं देनी चाहिए, डांटना धमकाना चलेगा समझाने के लिए कुछ, लेकिन ज़्यादा हार्ड पनिशमेंट क्यों नहीं देनी चाहिए, क्या हो जाता है, क्या प्रॉब्लम हो जाती है, तो उससे बच्चे जो हैं हार्टेड हो जाते हैं स्टडी से, यानी जो पढ़ाई है पढ़ाई से घृणा करने लगते हैं, स्कूल से, टीचर से, उनके माइंड में एक नेगेटिव इमेज बन जाती है पढ़ाई के कि मैं पढ़ूंगा तो पिटूंगा, ठीक है, स्कूल जाऊंगा तो पिटूंगा, ठीक है, ये टीचर पीटने वाला पीटता है मुझे, तो वो पढ़ाई के प्रति, स्कूल के प्रति और जो है टीचर्स के प्रति घृणा उसके नफ़रत उसके दिमाग में जो है घर कर जाती है, बैठ जाती है। उसी पहला पॉइंट यही है कि उसके दिमाग में नेगेटिव इमेज स्टडीज़, स्कूल और टीचर के प्रति हो जाएगी और फिर उन उस वजह से जो है ऊपर की बाकी चीज़ें हो सकती हैं। ठीक है, तो हमारे पास जो है यहाँ पे क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो हम यहाँ पे डी रखेंगे। सबसे पहला इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास आंसर होगा इसका डी। इफ़ देखो आंसर होने को देखो आपको कहने लगो भाई बच्चे ऐसे भी कर देंगे, हो रहे हैं आजकल के टीचर को पीट देते हैं भैया, स्कूल में घर वाले आ जाते हैं पहले फाइट करने के लिए। तो लेकिन सबसे मेन चीज़ है हमें most appropriate teaching learning activities के अकॉर्डिंग ध्यान पे रखते हुए आंसर देने हैं। ठीक है, तो ये जनरल ये सभी के लिए नहीं है। ठीक है, तो ये तो कुछ शरारती तत्वों के लिए हैं जो ऐसा करते हैं, लेकिन ये जो है आपके पास डी वाला ऑप्शन जो है ये सभी के लिए लागू हो सकता है। ठीक है, तो आठवां नंबर का क्वेश्चन है, if student are not taking an interest in the lesson, अगर स्टूडेंट जो है पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं ले रहा है तो टीचर को क्या करना चाहिए। ठीक है, उसका इंटरेस्ट नहीं है तो टीचर को सबसे पहले क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में कहा है tell the student that taking interest in their study, बच्चे से कहे कि भाई पढ़ाई में ध्यान दे ले। ठीक है, what would amount to their welfare, तो would amount to their welfare, ये तेरे फ्यूचर के लिए, तेरी वेलफेयर के लिए अच्छा होगा, पढ़ ले, भाई पढ़ने के फ़ायदे उसको बता दे। Ask them why they are not taking an interest in the lesson, या उससे पूछे कि भाई क्यों तू इंटरेस्ट नहीं ले रहा पढ़ाई में, तेरा क्यों मन नहीं लग रहा है। या himself find out their the cues for lack of interest and remove such cues. ठीक है, तो या जो कमी है उसका इंटरेस्ट नहीं ले रहा वो, ठीक है, उसका मन नहीं लग रहा पढ़ाई में, उसका कारण ढूंढे क्यों नहीं लग रहा इसका मन, उससे डिस्कस करे, उससे पूछे, उसके कारण को पता करे क्या कारण है, किस वजह से बच्चे का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, और वो पता करने के बाद उन चीज़ों पे काम करे और वो क्यूजेस जो हैं जिनके कारण वो पढ़ नहीं पा रहा उनको रिमूव करने की कोशिश करे। ठीक है, या file a complain with the principal in this context. ठीक है, तो ये सब जो चीज़ें टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से ही होनी चाहिए, टीचर को हैंडल कर लेनी चाहिए, पता करे वो बच्चे का मन क्यों नहीं लग रहा पढ़ने में, क्या कमी है, ठीक है, और उन कमियों को दूर करे जाए स्टूडेंट से बातचीत करके।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, the aim of the teacher is to, ठीक है, टीचर का क्या एम होना चाहिए, ठीक है, तो टीचर के एम के बारे में यहाँ पे कहा गया है तो help student get through the examination. बच्चा पेपर में गया, पेपर में उसकी हेल्प कर दो, बता दो पास हो जाएगा, ये काम करना चाहिए क्या? ये तो उसको पढ़ने से दूर करने का काम है, वो पढ़ेगा ही नहीं, टीचर बता ही देगा क्या, ये तो बिल्कुल भी ना करो, ठीक है। मेक स्टूडेंट डिसिप्लिन, बच्चे को डिसिप्लिन में रखो, या develop the talent of student, जो स्टूडेंट के टैलेंट को पहचानो, क्या उसके अंदर टैलेंट है, क्या किस चीज़ में वो आगे कर सकता है अच्छा, उस टैलेंट को पहचान के उसको निखारो, उस टैलेंट को, उसको डेवलप करो, तो ये सबसे बड़ी चीज़ है, ठीक है। तो मेन एम जो है टीचिंग का या टीचर का ये है, बच्चे के टैलेंट को पहचान के उसके टैलेंट पे काम किया जाए, डेवलप किया जाए। Create a society oriented feeling among student. तो सबसे मेन एम का गोल जो है वो एम जो है वो यही होना चाहिए, सी वाला। क्वेश्चन नंबर टेन है, which one of the following is the best method of teaching. Teaching का सबसे बेस्ट मेथड क्या है? Dialogue method, text book method, project method, audio visual method. Dialogue method है कि आप डायलॉग बाजी करके पढ़ाते रहो, टेक्स्ट बुक किताबें उठाई बोलो बस बच्चे, पहले होता था ना, आते थे हिस्ट्री के टीचर है, हिस्ट्री के इतिहास भूगोल, ठीक है, इनके टीचर आते थे जब हम पढ़ते थे, वो कहते थे बच्चे खड़ा हो जा भाई किताब लेकर पढ़ दे, ये चैप्टर पढ़ ले, चैप्टर पढ़ लिया हो गया कंप्लीट, उसके बाद क्वेश्चन आ जाओ, ये क्वेश्चन यहाँ से यहाँ तक कर लेना, किताब में ही निशान लगवा दिए, ये करके ले आना, हो गया काम खत्म, ठीक है। दूसरा ऑडियो विजुअल मेथड से आप कर सकते हैं या प्रोजेक्ट मेथड। सबसे बेटर इसमें अगर देखे जाए तो यहाँ सबसे बेटर प्रोजेक्ट मेथड है, ठीक है। आप पीपीटी बना सकते हैं, उसके थ्रू बच्चे को समझा सकते हैं, ठीक है। तो उसमें फिर एक्सप्लेनेशन भी आपको करना है, साथ में प्रोजेक्ट मेथड का यूज़ करके आप पढ़ा सकते हैं। तो इनमें सबसे जो बेटर वे है, ठीक है, टीचिंग का, तो वो है हमारे पास प्रोजेक्ट मेथड, ठीक है। ये क्वेश्चन थे हमारे पास, बाकी क्वेश्चन फिर अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। आपको क्वेश्चंस में किसी में कोई डाउट हो आप कमेंट कर सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगा हो, ठीक है, इन क्वेश्चंस के समझ में आ गए हों तो आप उसके बारे में भी कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।